नमस्कार दोस्तों, मैं Raj Singh Microsoft certified trainer. So यहाँ पे रिपोर्ट टेबल फील्ड लिस्ट ये ऑप्शन अवेलेबल होगा। बाय मिस्टेकली अगर आपने इस ऑप्शन को कैंसिल कर दिया तो PIVOT टेबल एनालाइजर के पास फील्ड लिस्ट करके ऑप्शन होगा, आप इसे क्लिक कर सकते हो, फिर ये ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर ये कुछ कॉमन मिस्टेक्स होती हैं जो लोग करते हैं, आप इसको अवॉइड कर सकते हो। यहाँ पर जो आपने टेबल बनाया हुआ है, एडमिन, सीसीडी, फाइनेंस और ये पूरी रिपोर्टिंग जो आई है, ये आप लोगों को पता है ऑलरेडी ईस्ट के हिसाब से आपने लाया था। अब यहाँ पे आपने ऑल कर दिया है तो ये ऑल के हिसाब से आ गई है सारी की सारी जो भी लिस्ट आपने यहाँ पर कैलकुलेशन लाए थे। अब जैसे ये टेबल आएगा आपको PIVOT टेबल एनालाइजर और डिज़ाइन ऐसे दो ऑप्शन आपके सामने ओपन होंगे। PIVOT टेबल एनालाइजर पे आपको बहुत सारे अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट डेटा से रिलेटेड एक्शन, कैलकुलेटर, ये सारी चीज़ें मिलेंगे। आप डिज़ाइन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको लेआउट से रिलेटेड PIVOT टेबल की स्टाइल और PIVOT टेबल के डिफरेंट डिफरेंट लुक से रिलेटेड आपको सेटिंग्स मिलेगी, सब कुछ डिज़ाइन से रिलेटेड। अब आपने ये स्टाइल पे यहाँ पर बॉक्स पे क्लिक किया, आपको वैरायटी ऑफ स्टाइल मिलेगा। तो आप यहाँ पर पहले देखिए, एक आपको लाइट वाला स्टाइल है, तो आप यहाँ पर कोई सिंगल कलर एकदम लाइट सा आपको कलर देना है तो आपके सामने ऑप्शंस हैं, आप देख सकते हैं। इनमें से आप कोई भी एक क्लिक कर दो तो वो वाला ऑप्शन यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। दूसरा आपके सामने ऑप्शन आता है मीडियम वाला। मीडियम में थोड़ा मीडियम स्टाइल यूज होता है, कलर्स थोड़े और अच्छे से यूज होते हैं यहाँ पे, डिपेंड आपके ऊपर है आपको कौन सा यूज करना है। जो भी स्टाइल आपको लगे। यहाँ पर भी आप देखेंगे फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ ऐसे अलग-अलग कैटेगरी है, इनमें से आप कोई भी ले सकते हो। मैं थोड़ा ये वाली कैटेगरी प्रीफर करता हूँ मीडियम में, तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। इनमें से जो भी आपको यूज़ करना है, तो जैसे ये वाला ले लिया आपने, तो यहाँ पे इस तरीके से विजिबिलिटी अच्छी मिल जाती है। तीसरा आपको ऑप्शन आ जाता है डार्क वाला। तो डार्क वाले में बहुत ज़्यादा कलर्स हो जाते हैं, तो अगर आप प्रिंट आउट वगैरह लोगे तो वहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है, बट कुछ लोगों को डार्क कलर्स, अ, लेने होते हैं तो वो ले सकते हैं यहाँ पर। बट मैं यहाँ पर, अ, इनमें से आप कोई भी एक कलर ले लोगे वो बेस्ट होगा आपके लिए मेरे हिसाब से, तो आप कोई भी इनमें से आप ले, ले सकते हो।
तो ये हो गया आपका डिज़ाइन से रिलेटेड। आप डिज़ाइन से रिलेटेड कुछ और ऑप्शंस को आप यहाँ पर समझ लीजिए। जैसे यहाँ पे देखिए रो हेडर, तो आपने रो हेडर यहाँ पर देखेंगे तो आप उसको चेंज कर सकते हैं। कॉलम के हेडर्स को यहाँ पर आप गायब कर सकते हो। तो जैसे कॉलम के हेडर्स हैं ये आ सकते हैं जा सकते हैं ऐसे। फिर यहाँ पर है आपका बैंडेड रो, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जैसे एडमिन और इनके बीच में जो लाइंस हैं यहाँ पर एक्स्ट्रा लाइंस आ जाएंगी हर डिपार्टमेंट के। तो ये बैंडेड रोज होते हैं आपके यहाँ पे, देखिए यहाँ पर आ चुका है ये। फिर ये बैंडेड कॉलम्स, तो ये बीच के कॉलम्स की लाइन होती है जो कि डार्क हो सकती है, लाइट हो सकती है, आपके ऊपर है। तो ये कुछ सेटिंग्स है और भी जो आप छोटी-छोटी सेटिंग्स हैं यहाँ पर कर सकते हो। ये जो आपका PIVOT TABLE फील्ड लिस्ट है, ये आप कॉर्नर से यहाँ से इसे छोटा या इसे बड़ा कर सकते हो इस तरीके से। यहाँ पर भी सेटिंग्स के बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, जैसे मैंने ये फर्स्ट वाला लिया हुआ है, तो अगर आप ये वाली सेटिंग्स ले लोगे तो साइड बाय साइड वाला ऑप्शन आ जाएगा। कुछ इस तरीके से आप इसकी सेटिंग्स को चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे जो फिल्टर, रो, कॉलम, तो आपके सारे के सारे कॉलम्स यहाँ पर और सारे के सारे जो अलग-अलग एरियाज थे वो यहाँ पर आ सकते हैं। तो ये दोनों चीज़ें भी आप कर सकते हो। तो जो आपको जैसे कि ये वाला सेटिंग कब लेना है, जब आपको ज़्यादा से ज़्यादा बड़े-बड़े डेटा पे आप काम करोगे, कॉलम बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, जो बॉक्सेस छोटे हो जाते हैं, समझ में नहीं आता है कहाँ पे लेना है, तो आप यहाँ पे ले सकते हो। और ये फील्ड ऐसे। अब दूसरा वाला यहाँ पे देखिए फील्ड, तो सिर्फ फील्ड से रिलेटेड आपने क्लिक किया तो सिर्फ फील्ड के नाम आएंगे, मतलब वो ड्रैग वाले जो बॉक्सेस थे वो आपको देखो यहाँ पर नहीं दिख रहे हैं क्योंकि आपने ये सेटिंग किया। तो कभी-कभी आपको हो सकता है कि ऐसा कुछ एरर ऐसा ना दिख रहा हो तो आप यहाँ पे जाके सही कर सकते हो। अब ये देखो फील्ड है तो सिर्फ फील्ड ओनली, मतलब सिर्फ फील्ड दिखेगा। एरिया सिलेक्शन, ठीक है, तो एरिया का जो सिलेक्शन है तो सिर्फ एरिया का सिलेक्शन दिख रहा है, इस समय फील्ड नहीं दिख रहा है। तो अगर आप एरिया सिलेक्शन पे क्लिक करोगे तो ये अलग-अलग लेआउट्स हैं, ये बहुत ही यूजफुल होते हैं जब आप बड़े रिपोर्ट्स पे काम करते हो। सेटिंग्स आपको पता होनी चाहिए। बहुत सारे वीडियोस मैंने देखे जहाँ पर इन सारी चीज़ों को कवर नहीं किया जाता, हम डेली लाइफ में यूज़ नहीं करते, बट ये बहुत यूजफुल होती हैं। अब देखिए एरिया, ठीक है, एरियाज का सेक्शंस ओनली वन बाय फोर वाला क्लिक कर दिया आपने, तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से आ गया आपका एक के नीचे एक। तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो कि ये ऐसे वन बाय वन इस तरीके से आए या फिर ये आपका इस तरीके से बॉक्सेस आए। तो ये दोनों आपके एरिया सेक्शन से रिलेटेड हैं। तो नॉर्मली इन दोनों को ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं, या फिर अगर आप एरियाज पे काम करो तो इन पे। तो मैं बोलूँगा अगर बड़ा डेटा हो तो ये ले लीजिए, और अगर उतना बड़ा डेटा नहीं है आपका तो ये वाला तो बाय डिफॉल्ट है, ये लुक रहता है, तो इस वाले को भी आप यूज़ कर सकते हो। तो ये हो गया आपके लेआउट्स और इसके रिलेटेड कुछ डिज़ाइंस ऑप्शंस आप लोगों ने यहाँ पर देख लिया, और ऐसे बहुत सारे और भी ऑप्शंस हैं, वो सारे हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे PIVOT TABLE के अंदर जो चीज मैंने बताई है इसको अभी कभी प्रैक्टिस कर लीजिए। वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, उन लोगों तक पहुंचाइए जिन लोगों को PIVOT TABLE के बारे में कुछ सीखना है।